ओके तो बाइस साब खान तो हो गया है अजब जिस बात का डर था वही हुआ जैसे कि हम लोग जानते है जोनाथर मेजर्स जो कि में कैंग का रोल प्ले करते हैं और आंकमेंड की शूतिंग के बाद उन पर इल्जाम लगाया गया कि उन्हों ने एक रेस्टरांट में या कैफी में अपनी जीएफ को बूरा भला कहा है और उससे माधा भी है तो इसी बात पर जीएफ उनकी ने इन पर असौल्ट का केस कर द को इसकी वज़ा से गिल्टी पाने की वज़ा से जेल भी जाना पर सकता है या कुछ आइन भी हो सकता है इसी बात का तो मार्वल वाले वेट कर रहे थे और इस्वे कुछ दीर ही बात दिनुंग जाती है कर मेंडियौ को मारवल ने की सकति grace कर Тыः है उसे निकाल दिया गया ह हैं और फैन्स काफी नाराज हैं इस बाद से क्योंकि मेज़स की एक्टिंग एजए कैंग बहुत जारा लोगों को पसंद आई थी अब यही सारी चीज़ें चल रही थी कि एक और नियूर स्लैश रूमर्स आते हैं कि मेज़स को एक अमेरिकन फॉट्फॉलर रशीम ग्रीन के नाम से हैं जिन से रिप्लेस कर दिया गया है और जैसे मार्वल वैले पहले ही सोच के बैठे थे कि बाई क्या करना है आपके हैं नहीं आलो क्यों को कैसे बताना है कैसे मेज़स को रफ्लेस करना है स्टॉरी लाइन आगे क्या चलेगी कि अगर देखा जाए तो मैजर मेभी सीकर्ट वास के बाद भी हमें नज़र आ सकते थे किसी ना किसी वेरियेंट में में भी अच्छा वेरियेंट होता लेकिन आब बिल्कुल इनकी जो है सारी स्टोरी लाइन खतम कर दी जाएगी अगर इन्हें रिप्लेस ना किया गया तो दूसरी दूसरी यह थी कि इन्हें पूरे क्रेक्टर को ही रिप्लेस कर दिया जाएगा डॉक्टर डूम के साथ यह बात भी अच्छी है लोगों को डॉक्टर डूम जल्दी देखने को मिल जाएगा लेकिन लोगों को मेजर काफी पसंद आये थे तो अब देखते हैं अभी तो मैं सब्सक्राइब करें उसका मार्वल वाले ऑफिशल कैसे बताते हैं और कब बताते हैं उसके बाद प्रॉपर बात हो पाएगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में